पंजाब औन सिंद बैंक FD यानि पंजाब औन सिंद बैंक fixed deposit अगर आप पंजाब औन सिंद बैंक के customer है और आप अपने पैसो को FD में invest करके अच्छा return कमाना चाहते हैं तो आज हम आपको पंजाब औन सिंद बैंक FD के बारे में पूरी जानकारी देंगे इसे के साथ आपको यह भी बताएंगे कि अगर आप पंजाब और सिंद बैंक में एक साल के लिए एक लाख रुपे की FD करवाते हैं तो आपको कितना return मिलेगा तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तों पंजाब और सिंद बैंक में आप कम से कम 7 दिन और ज्यादा से ज्यादा 10 साल के लिए अपने पैसो को FD में invest कर सकते हैं वही अगर आप अपने पैसो को 6 महने के लिए FD में invest करते हैं तो आप जनरल सिटीजन है तो आपको 6% और senior citizens हैं, तो 6.50% per year के इसाब से interest मिलेगा वही अगर आप अपने पैसो को 1 साल के लिए FD में इंवेस्ट करते हैं तो अगर आप general citizens हैं, तो आपको 6.40% और अगर आप senior citizens हैं, तो आपको 6.90% per year के इसाब से interest मिलेगा अगर 5-10 साल के लिए FD में इंवेस्ट करते हैं तो अगर आप General Citizen है तो 6.25% और अगर आप Senior Citizens है तो आपको 6.75% per year के इसाब से इंटरस्ट मिलेगा 6.40% होता है 6,400 और 6.90% होता है 6,900 तो अगर आप General Citizens है तो आपको 6,400 और अगर आप Senior Citizens है तो आपको 6,900 का रिटर्न मिलेगा तो ऐसे में अगर आप Punjab and Sindh Bank के Customer है और आप अपने पैसो को FD में इंवेस्ट करके अच्छा रिटर्न कमाना चाहते हैं तो आप Punjab and Sindh Bank में कम से कम एक साल के लिए अपने पैसो को FD में इंवेस्ट करें तो उमेद करते हैं यह जानकारी आपको काम की लगी होगी इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसी ही जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें